हेलो दोस्तों, मैं संजय मिश्रा आपका स्वागत करता हूं CryptoInsiderTA चैनल पे। दोस्तों पिछले 24 आवर्स में मार्केट ग्रीन देखने को हमें मिला है एंड uh, 38,000 के आसपास की बात मैंने कल के टी वीडियो में कहा था, तो वैसा कुछ हो गया रीच। अब यहाँ से क्या हो सकता है इसके ऊपर बात करेंगे एंड बात करेंगे dominance chart की कि dominance chart अल्टीमेटली करना क्या चाह रहा है। अक्टूबर से अभी तक हम ऑल्ट कॉइन से मेजरली बाहर हैं। uh, मैंने आप लोगों को अक्टूबर के मंथ से ही मैक्सिमम पोर्टफोलियो bitcoin में कन्वर्ट करने के लिए कहा था, अदरवाइज अपने रिस्क रिवार्ड के हिसाब से आप मेंटेन कर सकते थे। बट यहाँ पे dominance chart में कुछ चेंजेस देखने को मिल रहे हैं, उसके ऊपर बात करेंगे एंड डेफिनेटली काफ़ी अर्ली सिनेरियो है, इन सब के ऊपर डिस्कस करेंगे। तो जाने के लिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा दोस्तों। एंड अगर आप इस चैनल पे नए हो तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लो, बेल नोटिफिकेशन पे क्लिक कर दो, क्योंकि मैं डेली लाता हूँ ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो। तो दोस्तों इससे पहले मैं आज का टेक्निकल एनालिसिस शुरू करूँ, हर रोज की तरह छोटा सा डिस्क्लेमर करना चाहूँगा। मैं संजय मिश्रा या मेरा चैनल CryptoInsiderTA कभी भी आपको डायरेक्टली इनडायरेक्टली सामने से कॉन्टैक्ट नहीं करेगा। अगर कोई पर्सन मेरे नाम या मेरे चैनल का नाम सबको कॉन्टैक्ट करता है, किसी प्रकार के लेन देन की बात करता है, तो उस पर्सन को सीधा सीधा ब्लॉक कीजिए, इग्नोर कीजिए या फिर स्पैम रिपोर्ट कीजिए, क्योंकि वो पर्सन आपके साथ ठगी कर सकता है। दोस्तों याद रखना, crypto market में अपने आप को सेफ रखोगे तभी अर्निंग का मजा ले पाओगे। एंड गाइज इसके अलावा आप अगर मुझसे कांटेक्ट करना चाहते हो या मेरे जितने भी ऑफिशियल सोशल हैंडल है उन सबको फॉलो करना चाहते हो तो डिटेल जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। ज़्यादा डिटेल के लिए आप मेरे वेबसाइट CryptoInsiderta.com को विजिट कर सकते हो और थोड़ा बहुत तो आपको फ्लैश भी होता हुआ दिख रहा होगा वीडियो के नीचे, तो जरूर आप सारे प्लेटफॉर्म पर फॉलो कर दीजिए चैनल को। एंड डेफिनेटली अगर uh, आपको मैं बताना चाहूँगा कि मैं कोई फाइनेंशियल एडवाइजर नहीं हूँ दोस्तों, और अगर इस चैनल पर आप अगर ट्रेडिंग करते हो तो थोड़ा सा प्रिकॉशन के साथ करो, क्योंकि मैं आपको ट्रेडिंग करने की सलाह मेरे कॉल के बेसिस पे कभी नहीं कहता हूं, क्योंकि ट्रेडिंग के लिए ज़रूरी है सीखना, और जब तक आप सीखते नहीं हो तब तक आपको खुद के कॉल लेने नहीं आते हैं। तो ज़रूर आप सीखने पे जोर दीजिए। अगर आप मेरे साथ सीखना चाहते हो तो ज़रूर academy dot CryptoInsiderta.com visit कर सकते हो, वहाँ पे सेकंड बैच का एनरोलमेंट ऑन गोइंग है। एंड डेफिनेटली यहाँ पे मैं बताना चाहूँगा गाइस, इन्वेस्टमेंट जो भी मैं कहता हूँ वो भी आप अपना थोड़ा सा उसमें ज़रूर अपना रिस्क रिवार्ड मेंटेन करते हुए कीजिए, क्योंकि मैं कोई फाइनेंशियल एडवाइज़र नहीं हूँ। बार बार हर वीडियो में मेरा कहने का मतलब यही होता है कि आप लोग अपना नफ़ा नुकसान जरूर समझे, भले ही मार्केट कहीं से भी कहीं जाए। डेफिनेटली यहाँ पे बात करेंगे अब हम हर रोज की तरह डेली टीए वीडियो में सबसे पहले bitcoin की। तो bitcoin के चार्ट पे चलते हैं, क्या हुआ है। देखो कल के दिन जब कैंडल स्टार्ट हुआ था तो नीचे था, मैंने आपको कहा था कि यार मोस्ट प्रोबेबली हम बॉन्ड्स दिखाएं एंड uh, uh, जो बॉन्ड्स हमें मिला है वो कुछ एक्स्ट्रा मिला है, that's for sure. Specially closure के साथ में देखूं तो 38,269 डॉलर पे क्लोजर मिला, इतना मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था। जी हाँ, ये लेवल रीच करता हुआ देख रहा था, क्लोजर नहीं एक्सपेक्ट कर रहा था। So this is very good sign. Although मैंने आपको कहा था कि ये गोल्डन रेशियो है, यहाँ पे मैं साइडवेज एक्शन एक्सपेक्ट करता हूँ। कल के दिन जो लोएस्ट रीच किया 36,368 डॉलर, मैंने आपको कहा था 38,000 का लेवल ब्रेक होता है तो 36,000 is the next major support. बात करते हैं यहाँ पे बाकी के इंडिकेटर्स क्या कह रहे हैं, 20 के टुवर्ड्स बढ़ रहे हैं। ऑब्वियसली अभी हम अर्ली फेज में हैं। आज का कैंडल अगर ग्रीन होता है या साइडवेज एक्शन दिखाता है अपर साइड में तो जरूर हम ये कल नेक्स्ट 72 आवर्स में हम 20 या 20 के पार जा सकते हैं। So this is the best thing which we can have. But यहाँ पे एक और सिनेरियो बनता है कि यहाँ पे आके रिजेक्ट होना, होने का चांसेस होता है, तो वो पॉसिबिलिटीज़ अभी डिनाई नहीं कर सकते हैं। We have to wait, specially next 24 hours जो हैं, इनफैक्ट मैं थर्सडे का मूव भी कंसिडर करना चाहूँगा। नेक्स्ट 48 आवर्स जो है बहुत ही क्रिटिकल होगा। एंड uh, याद रखना फ्यूचर एक्सपायरी आने वाला है, आज हो गया ट्वेंटी थर्ड एंड डेफिनेटली यहाँ पे हमें अगले 2-3 दिनों में फ्यूचर एक्सपायरी देखने को मिल सकता है। भले ही मंथ का जो एंड का क्लोजर कैंडल है वो हमें मंडे को दिखेगा, बट फ्यूचर एक्सपायरी उससे पहले कई एक्सचेंजेस का हमें देखने को मिल सकता है, तो उसकी वजह से स्पाइक आ सकता है। याद रखना मैंने आपको कहा था फरवरी का मंथ 47,000 के नियर बाय में प्राइस एक्शन जाना आ, देखता हूँ क्लोजर आसपास, उसके आसपास जरूर हम 46,000 नियर बाय पहुँच गए हैं, लेकिन वहाँ से रिजेक्शन दो बार हमें मिला एंड अल्टीमेटली हम अभी फिलहाल 38,000 पे। तो यहाँ पे क्या हो सकता है, मैंने आपको बोला था कि जिस हिसाब से हमने ब्रेक किया वी शुड एक्सपेक्ट यहाँ पे साइडवेज एक्शन, क्योंकि ये गोल्डन रेशियो नीचे जाना है तो भी यहाँ पे साइडवेज एक्शन है, ऊपर जाना है तो भी यहाँ पे साइडवेज एक्शन है। बट ये लेवल सिर्फ साइडवेज एक्शन का नहीं है, यहाँ पे आप देखोगे अभी भी कंपैरेटिवली कुछ डॉलर का, मतलब अगर आप रफली देखोगे मुश्किल से आ, मुश्किल से यहाँ पे लोएस्ट जो हमारा रीच हुआ था लास्ट टाइम 36,264 एंड यहाँ पे जो कल रीच हुआ था वो हुआ था 36,368। तो यहाँ पे मुश्किल से 100 डॉलर का जो लेवल का गैप है वो हमें अभी भी हायर लो मेंटेन करता हुआ दिख रहा है। सो बहुत अच्छी बात है, लेकिन वो तब कंफर्म होगा जब बाकी के इंडिकेटर्स हमारे हमारे पक्ष में आ जाए। तो यहाँ पे अगर देखोगे ब्लू लाइन जो है वापस से नीचे आता हुआ दिख रहा है, ढलता हुआ दिख रहा है एंड डेफिनेटली जब जब ऐसा हुआ है uh, तब तब हमें जो है प्राइस एक्शन नीचे जाता हुआ दिखा है। लेकिन प्राइस एक्शन तो ऑलरेडी हम नीचे आ गए हैं 45,000 के, उसके बाद ये नीचे आता गया है। इसका डेफिनेटली मतलब ये होता है कि हम यहाँ पे पीछे कुछ दिनों का एवरेज लेके चल रहे हैं मोमेंटम इंडिकेटर में। एंड मोमेंटम इंडिकेटर जब यहाँ पे था तो मैंने आपको कहा था कि साइडवेज एक्शन या फिर मैं एक्सपेक्ट करता हूँ यहाँ तक रिट्रेस होने, तो ब्लू लाइन हमारे जोन में पहुंच चुका है। So this is the best thing, but अगला 24 आवर भी हमें वेट करना हो सकता है, क्योंकि I am expecting कि यहाँ पे अगर रिवर्सल आता है तो we are good to go again upside, otherwise यहाँ पे साइडवेज एक्शन देखने को मिल सकता है बिफोर हम नीचे फर्दर जाते हुए देखें इसे। बट मेरे हिसाब से we should get back to the upper level, although बाकी के इंडिकेटर्स क्या कहते हैं वो जरूर uh, कहना चाहूँगा, क्योंकि यहाँ पे इंडिकेटर वाइज देखा जाए वन डे का chart is not looking good, red line ऊपर है, वाले uh, जो हमारा मोमेंटम है वो हमें अब जाता बढ़ता हुआ दिख रहा है, व्हाइट लाइन ऊपर जाता हुआ दिख रहा है। तो हमें जल्दी से चाहिए कि ग्रीन लाइन ऊपर हो, और वो ग्रीन लाइन ऊपर तभी होगा जब हमारा आरएसआई क्विकली से हम बाउंस करें अपर जोन में 50 के अबव। अभी फिलहाल 40 के आसपास मैंने कल के दिन कहा था कि जिस हिसाब से हम नीचे हैं, अगर हमें नीचे भी जाना है तो भी मैं एक्सपेक्ट करता हूँ बाउंस, तो वो तो हो गया। अब यहाँ पे क्या हो सकता है, देखो फोर्टी का रेंज है, अभी फिलहाल रिजेक्ट होता हुआ दिख रहा है। इंटरेस्टिंग होगा अगला 48 आवर, मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ, अगर हम 48 आवर सस्टेन कर लेते हैं इस लेवल पे तो जरूर हम 50 के टूवर्ड्स बढ़ रहे हैं।
Otherwise we are going to see another fall back on the RSI level. तो वो क्या कर सकता है प्राइस को, उसकी बात कर लेते हैं। देखो RSI जो होता है बेसिकली इंडिकेटर करता है स्ट्रेंथ को, मार्केट के स्ट्रेंथ को दर्शाता है। फिलहाल मुझे मार्केट में स्ट्रेंथ नहीं दिख रहा है, ना ही बुल्स की तरफ से ना ही बियर की तरफ से। अब ये आप कहोगे कि बियर की तरफ से आपको स्ट्रेंथ क्यों नहीं दिख रहा है, तो मैं आपको कहूँगा कि जब हमने ये लेवल ब्रेक किया है और डेफिनेटली जिस जिस वॉल्यूम के साथ हमने ब्रेक किया उसके बाद भी हमें कुछ मोमेंटम एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी देखने को नहीं मिला जैसा यहाँ पे देखने को मिला था। अभी जब भी हमने थर्टी थाउजेंड के टुवर्ड्स कदम बढ़ाया, हमेशा ऐसा ही कुछ डायरेक्ट कैंडल हमें देखने को मिला है, तो डेफिनेटली उस चीज़ से हम बच गए हैं। तो दैट मीन्स कि बियर्स भी जो हैं वेट एंड वॉच में है एंड बुल्स भी जो हैं वेट एंड वॉच में है, तो हमें भी वेट एंड वॉच में होना चाहिए। मंथ एंड होने वाला है तो यहाँ पे अगर ट्रेडिंग करते हो तो थोड़ा सतर्क हो जाओ, क्योंकि आपके ट्रेड्स वॉलेटिलिटी की वजह से कुछ भी हो सकता है, तो थोड़ा सा स्टॉप लॉस मेंटेन करते हुए ही करना। मार्केट में क्या अपॉर्चुनिटी है वो मैं बता देता हूँ शॉर्ट आवर्स में। सबसे पहले वन आवर के चार्ट पे लेके चलता हूँ। वन आवर के चार्ट पे हम twenty one E M A and fifty one E M A bar bar continuously हम रीटेस्ट कर रहे हैं। कब से? लगभग सत्रह फरवरी के बाद से हम फेल हो रहे थे। यहाँ पे हमने रीट्राई किया, फेल हुए हैं, फिर से हमने रीट्राई किया, पास हुए twenty one E M A, fifty one E M A ने हमें रिजेक्ट किया, अभी फिर से हम रिजेक्ट हुए हैं पिछले ट्वेंटी फोर आवर में, एंड उसके बाद हम वापस से रीगेन करते हुए देखें फिफ्टी वन ई एम ए के हम ऊपर हैं। अभी फिलहाल twenty one E M A, fifty one E M A हमें सपोर्ट देता हुआ दिख रहा है। ऑल दो अगर मैं बात करूं फिलहाल अगले दो तीन घंटे it's not looking good, specially हम जिस लेवल पे जा रहे हैं तो डेफिनेटली अगले दो तीन घंटे अगर हम सस्टेन कर जाते हैं इस लेवल के आसपास thirty seven thousand nine hundred के आसपास से लेके thirty seven thousand six hundred या सेवन हंड्रेड के आसपास, तो we are looking good to go upside towards thirty eight thousand eight hundred के near by. So that will be the next level जो हमें रेजिस्टेंस देता हुआ दिखेगा। बट इस सबको होने के लिए मैंने आपको जो वन आवर के चार्ट पे कहा है अगले दो चार घंटे इंटरेस्टिंग होंगे। स्पेशली जो है RSI की बात करूं, RSI जो है अबव फिफ्टी हम पहुंच गए हैं, रीटेस्ट करके हम फिर से बाउंस बैक ले रहे हैं। वी नीड टू सी कि कैसे हम क्रॉस करते हैं सिक्सटी का लेवल। जब ही हम सिक्सटी का लेवल क्रॉस करेंगे we are ready to fly towards above thirty eight thousand and towards thirty nine thousand seven sixty five dollar. Chances की बात करूं कि नीचे जाने के चांसेस हैं या ऊपर जाने के चांसेस हैं, तो उसके लिए मैं फोर आवर के चार्ट पे पहले प्रेफर करूंगा जाना। एंड फोर आवर के चार्ट पे आपको दिखेगा ट्वेंटी वन ई एम ए फिर से हमें रिजेक्ट कर रहा है। एंड uh, जो रिसेंटली अभी अपसाइड हम गए थे uh, पिछले ट्वेंटी फोर आवर में, वहाँ पे रिजेक्शन मिला, वैसे ही यहाँ पे रिजेक्शन मिल रहा है। ऑल दो एक चीज़ जरूर देखने वाली इंटरेस्टिंग बात है कि हम एट्टी के अबव है एंड एट्टी के अबव अच्छा माना जाता है, साइडवेज एक्शन में भी हमारे फेवर में होता है, ब्लू लाइन हमारे फेवर में है फोर आवर के चार्ट पे, that is definitely good. But एक चीज़ बस गलत है कि जीरो के नीचे है, तो अभी बहुत मेहनत करना होगा जीरो के ऊपर जाने में, तभी हमें मेजर प्राइस एक्शन देखने को मिलेगा। बाकी के इंडिकेटर्स की बात कर लेते हैं। RSI जो है बहुत तेजी से फोर्टी का सपोर्ट लेके अब बाउंस बैक दिखा रहा है towards fifty. So I think I think अगला ट्वेंटी फोर आवर्स में जो शुरुआती चार घंटे हैं उसमें जरूर हमें स्ट्रगल करता हुआ दिख सकता है प्राइस एक्शन। अगर हम संभल जाते हैं अगले फोर आवर्स में तो फिर हम मोस्ट प्रोबेबली thirty eight thousand three hundred को एज ए सपोर्ट बिहेव करने लगे आने वाले नेक्स्ट 48 आवर्स के अंदर अंदर, and that will be the level की 38,300 के ऊपर जाता हुआ प्राइस आपको दिखेगा। So for me on one hour we need to see next four hour very critical. Four hour पे उसी के हिसाब से आपको नेक्स्ट 48 आवर में जरूर प्राइस एक्शन ऊपर जाता हुआ मुझे हाई परसेंटेज चांसेस लग रहे हैं। अगले फोर टू एट आवर में अगर हम सस्टेन कर जाते हैं इस लेवल के आसपास जहाँ पे अभी हम हैं मेंटेन किए हुए हैं, अगर ये कर जाते हैं we are good to go fly above towards these range. And definitely one hour के चार्ट पे मैंने आपको जो लेवल बताया ये क्रिटिकल लेवल है, बैक टू बैक टेस्ट कर रहा है, फेल करेंगे तो नीचे, पास करेंगे तो ऊपर, फेल अगर नीचे करते हैं तो याद रखना 37,300 से नीचे हमें नहीं जाना है, वहाँ से हमें वापस से बाउंस करना है। अगर हम नहीं दिखाते हैं बाउंस तो डेफिनेटली वापस से 36,000 का लेवल हमारा रीटेस्ट होता हुआ देख सकता है। But chances wise as per four hour I can see कि अगले 24 आवर में प्राइस एक्शन ऊपर जाएगा अगर हम अगले फोर टू एट आवर यहाँ पे सस्टेन कर जाते हैं। So these are the scenario. International market में uh, क्योंकि बहुत सारे कुछ इवेंट्स आपको बैक टू बैक सुनने को मिल रहे होंगे। फ्यूचर के चार्ट पे डेफिनेटली अगर मैं बात करूं अभी भी हमारा जो है C M E gap one day के चार्ट पे डेफिनेटली अगर मैं ऊपर की देखूं level thirty nine thousand four sixty dollar and यहाँ पे अगर नीचे देखूं definitely thirty nine thousand four eighty five dollar, तो बीस डॉलर का गैप अभी भी बना हुआ है ऊपर की तरफ। So that is the good thing जो मुझे लगता है इसी हफ्ते पूरे होता हुआ दिख सकता है। ऑल दो वन डे के चार्ट पे मैकडी हमारा अच्छा नहीं दिख रहा, ऑल दो यहाँ पे मैंने आपको कहा था कि यार जिस हिसाब से अब हम वापस से नीचे जा रहे हैं इट सीम्स साइडवेज एक्शन नहीं, हम ये बार बार ट्वेंटी वन ई में रीटेस्ट करेंगे फेल होंगे, ट्वेंटी वन ई में रीटेस्ट करेंगे फेल होंगे। जैसे bitcoin के चार्ट में हम पिछले तीन महीने से कर रहे हैं वैसा कुछ स्टॉक मार्केट में अब होगा। तो आप बोलोगे स्टॉक मार्केट में डायरेक्ट इंपैक्ट bitcoin पे भी तो पड़ेगा, तो मैं कहूंगा कि जब स्टॉक मार्केट डायरेक्ट ऊपर जा रहा था तो bitcoin का प्राइस नीचे क्यों जा रहा था। तो हमेशा हर चीज़ को एक ही डायरेक्शन में नहीं देखना, हमेशा एक चीज़ को एक ही डायरेक्शन में नहीं सोचना, बट यस न्यूज़ेस और इवेंट्स पे ध्यान दो, क्योंकि इंटरनेशनल इम्पैक्ट जो होता है वो कई बार इंपैक्ट शॉर्ट टर्म में बहुत तेजी से देखने को मिलता है। जैसे कोविड नाइन्टीन का डंप, वो फंडामेंटल के अगेंस्ट जाके डंप लेके गया था और उसका रिएक्शन क्या टाइम था, तीन महीने के अंदर हम वापस से रिकवर हो गए थे। So these are the things जो हमें मॉनिटर करना है, बट Fundamental Fundamental होता है लॉन्ग टर्म में, वो अपना जो एवरेज प्राइस होता है वो मेंटेन करके रखता है। तो we don't need to get panic कि यार स्टॉक मार्केट नीचे जा रहा है तो हम नीचे चले जाएंगे, नहीं, ऐसा नहीं है गाइस। मैं बार बार रिमाइंडर दिला रहा हूँ, स्टॉक मार्केट जब ऐसा होता है तो स्टॉक मार्केट जब कंटिन्यूसली पिछले एक साल से बढ़ रहा है तो हमारा bitcoin हमें रिट्रेस करता हुआ नहीं दिखता, स्पेशली अक्टूबर के बाद से, नवंबर के बाद से, दिसंबर के बाद से। यहाँ पे हमें कंटिन्यूसली नवंबर के बाद दिसंबर ऑनवर्ड हमें प्राइस एक्शन नीचे गया है, तो ज़रूर जो है आ, हमें ये लेवल नहीं देखना चाहिए था, बट ऐसा कुछ हुआ नहीं। तो हमेशा हर चीज़ डायरेक्ट इंपैक्ट नहीं होता, बट ये शॉर्ट टर्म में थोड़ा बहुत जो इंपैक्ट है वो मैं आपको टाइम टू टाइम बताते रहता हूँ डेली टीए वीडियो में। तो मेंटेन रहो चैनल के साथ, बने रहो, नहीं सब्सक्राइब किया तो सब्सक्राइब कर लो। अब बात करूंगा बहुत इंपॉर्टेंट जोन। कल मैंने कहा था कि यार अगर ऐसा कुछ हुआ तो bitcoin टाइम पास के मोड में है definitely, right. Although weekly chart पे अगर अभी आप पीछे मुड़ के अभी देखोगे तो एग्जैक्ट 51 EMA retest करके हम बाउंस बैक दिखा रहे हैं, तो मोस्ट प्रोबेबली हो सकता है वीकली क्लोजर हम वापस से 40,000 के ऊपर चले जाएं। और अगर ऐसा हो जाता है गाइस Do remember do remember the things on weekly chart, we are going to see above 20 level on weekly chart. Last time ऐसा कब हुआ था? जुलाई 2021 के आसपास। उससे पहले कब हुआ था? लगभग अक्टूबर 2020 के आसपास। एंड इस जगह पे प्राइस एक्शन क्या हुआ था? सी बूम, सी बूम। तो these are the possibilities, but हम कहाँ पे हैं? बाउंड्री लेवल पे हैं। एक गलत पॉइंट हमें लंबा वेटिंग टाइम करा सकता है। तो bitcoin जिस हिसाब से 38,000 का लेवल ब्रेक किया, 40,000 का लेवल ब्रेक किया, इट सीम्स कि वो टाइम पास के मोड में है और हो सकता है वर्स्ट के सिनेरियो अगर मार्च वाला प्ले आउट होता है तो वी कैन एक्सपेक्ट कि प्राइस एक्शन इसी जोन में फंसा रह जाए 45,000 से लेके थर्टी एट थाउजेंड के बीच में अगले एक महीने भी। These are the early sign, but अभी कंफर्म नहीं है। वो सारा कंफर्म कब होगा? जब हमारा इस वीक का कैंडल क्लोजर मिल जाए और डेफिनेटली जो है वन डे के चार्ट पे मोमेंटम कैसा ब्रेक करता है उसके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। तो अभी फिलहाल तो हम bitcoin में टाइम पास के मूड में हैं, दिख रहा है। मैंने आपको वर्स्ट के सिनेरियो bitcoin का भी बता दिया। अगर आपको नहीं पता है बियरिश के मेरा, तो जाके संडे का वीडियो देखो, समझो, तभी उसके बाद रिएक्ट करना, ठीक है। एंड उसके बाद यहाँ पे मैं आपको कहना चाहूँगा कि यार ऑल्ट सीजन जनवरी में आने वाला था। ऑल्ट सीजन जनवरी में हमें देखने को मिला भी, बहुत सारे ऑल्ट कॉइन में अचानक से मोमेंटम सर्ज शुरू भी हो गया, उसका इम्पैक्ट भी देखने को मिला। कुछ जो कॉइन्स थे मैंने आपको सजेस्ट भी किए थे उस टाइम, वार्निंग के साथ सजेस्ट किए थे कि स्टॉप लॉस जरूर मेंटेन करना और पोर्टफोलियो का मोर देन 50% तो कभी गलती से भी नहीं करना। मेरी रिकमेंडेशन 20 से 30% का पोर्टफोलियो पे था। ऑल दो उसके बाद मोमेंटम आया बीस सोलह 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 जनवरी के आसपास से फिर से हम जो है डेफिनेटली हम फॉल बैक दिखाएं। उसके बाद से मैं आपको बार बार कह रहा था कि रुक जाओ, रुक जाओ, रुक जाओ, रुक जाओ, रुक जाओ, और अभी भी मैं, मैं उसी बात पे स्टिक हूँ कि रुक जाओ। बेटर प्राइस लेने से बेटर है कि हमें बेटर जगह पे एंट्री लेना चाहिए ताकि हमें इमीडिएटली जो है रिटर्न देखने को मिले। तो bitcoin का dominance chart क्या कहता है, क्योंकि ये ऑल्ट कॉइन को डिराइव करता है। इससे पहले मैं इसको कवर करूँ, मैं बात करूंगा ethereum के बीटीसी चार्ट पे। अगेन से हम स्ट्रगल कर रहे हैं इसी लाइन के ऊपर। कितने दिन स्ट्रगल करता हो गया, अगर मैं एग्जैक्ट लाइन फिगर बात करूं, तीन फरवरी से हम ऑलमोस्ट आज तेईस फरवरी हो गया, बीस दिन हो गए, इस लाइन को हम पास नहीं कर पा रहे हैं। ऐसा नहीं है पास नहीं कर पा रहे हैं, पास कर रहे हैं, अगले दिन रिकन्फर्मेशन में फेल हो जा रहा है। ज़्यादा से ज़्यादा दो दिन टिक रहे हैं, तीसरे दिन फेल हो जा रहे हैं। एंड पिछले तीन दिन से ऑन द स्पॉट लाइन में तीन दिन से बने हुए हैं उसी जगह पे। जब तक ethereum नहीं परफॉर्म करता है, आई ऑलवेज सेज कि यार ऑल्ट कॉइन ज़्यादा परफॉर्म नहीं करते हैं बीटीसी पेयर में। इंडिविजुअल ऑल्ट कॉइन डेफर कर सकते हैं, बट मेजॉरिटी जो फ्लो होता है एक ऑल्ट सीजन का वो नहीं होता। वर्स्ट के सिनेरियो नीचे जा सकता है, बट जिस तरीके से ये पैटर्न बना रहा है, although we are in the descending triangle which is literally bearish, और इसलिए मैं कह रहा हूँ बाउंड्री लाइन पे we need to take care of that, क्योंकि यहाँ से अगर डिसेंडिंग ट्रायंगल प्ले आउट हो गया तो that means we are going to fall back some other level that is near by zero point zero five five, जो कि मैंने आपको अक्टूबर के आसपास कहा था और उस टाइम में रीच भी हुआ था, अगर याद हो आपको।
ठीक है। तो वहाँ पे अभी अगर हम नहीं जाते हैं, जिस हिसाब से हम प्ले आउट कर रहे हैं, मेरे हिसाब से हम फर्दर हम अपसाइड ही चले जाएंगे, लेकिन हम बाउंड्री लेवल पे हैं bitcoin पे भी और यहाँ पे भी, तो मैं रिस्क लेने के लिए नहीं कह रहा हूँ आपको। लेकिन जब तक ऑल्ट कॉइन, तब तक सारे ऑल्ट कॉइन परफॉर्म नहीं करते, तब तक जब तक हमारा bitcoin एक एक्स्ट्रा लेवल मेंटेन नहीं करता, और दूसरी बात ethereum बीटीसी चार्ट पे अच्छा नहीं करता। तो ethereum बीटीसी चार्ट अगर आप ध्यान से देखोगे दिसंबर से लगातार नीचे बना हुआ है, लगातार नीचे बना हुआ। और, और यहाँ पे नवंबर ऑनवर्ड, नवंबर लास्ट वीक मैंने आपको कहा था कि bitcoin सिक्सटी टू थाउजेंड के आसपास अगर नीचे ब्रेक करता है तो we are going to see fall back towards fifty four thousand. फिर फिफ्टी फोर से फिफ्टी पे गया तो मैंने आपको कहा कि फोर्टी थाउजेंड, तो वो लेवल्स होता चला गया। अब, अब रिएक्शन ये है कि थर्टी एट थाउजेंड पे अभी हमें, और ethereum भी उसी हिसाब से प्ले आउट करता है डॉलर के चार्ट पे भी और बीटीसी चार्ट पे भी। और सीजन का होगा क्या, क्योंकि जनवरी के आसपास हमने यहाँ पे थे, यहाँ पे देखोगे वहाँ पे वापस से हम अपसाइड मोमेंटम लिए थे और इसका फायदा देखने को मिला था, रिजेक्शन हुआ, सारा का सारा स्टॉप लॉस हिट हुआ। याद करो मोमेंटम याद करो। एंड फिर यहाँ पे एक वापस से रैली जनवरी के लास्ट में देखने को मिला, फिर से फॉल बैक हो गया, फिर से वो सारा कुछ धुल गया। ऑल्ट सीजन नहीं आ रहा, क्या होगा ऑल्ट सीजन का? तो बात करते हैं dominance chart की। dominance chart बहुत इंपॉर्टेंट प्ले रोल कर रहा है अक्टूबर के बाद से। अक्टूबर में हम कहाँ पे थे? डेफिनेटली अगर आप देखोगे अक्टूबर में हम, आ, अगर मैं दिखाऊं आपको, लगभग लगभग इस जगह पे थे सितंबर अक्टूबर के आसपास। एंड अक्टूबर मंथ में मैं कहने लगा था कि और ऑल्ट कॉइन से बाहर हो जाओ, आ, क्योंकि यहाँ पे बुरा फेस दौर शुरू हो सकता है। एंड वो ऐसा ही कुछ होता चला गया अक्टूबर एंड आते आते। लेकिन वहाँ पे एक फिर से हमें बेनिफिट देखने को मिला और फर्दर रिजेक्शन मिला, और फिर से हमें नवंबर के मंथ में बहुत ऑल्ट कॉइन परफॉर्म करते हुए दिखे। लोगों ने कहा कि ऑल्ट कॉइन में क्यों ना ले, मैंने आपको कहा कि वेट करो जब तक bitcoin एक क्लियर लेवल पे नहीं जाता है, क्योंकि bitcoin अगर नीचे गिरता है तो ऑल्ट कॉइन भी गिरेंगे और डबल गिरते हैं डॉलर में भी और बीटीसी चार्ट पे भी। वो अब आपको कंफर्म होता चला गया। अक्टूबर के कंपैरिजन में अभी भी हम नीचे हैं, तो भी मैं आपको कह रहा हूँ कि नहीं अभी मत लो, कंफर्मेशन का इंतजार करो। ये तो वनडे का चार्ट हो गया। वनडे का चार्ट पे अगर ओवरऑल आप देखोगे 20 के बिलो हम उन्नीस फरवरी के बाद से चल रहे हैं, और उसका साइडवेज एक्शन का मतलब क्या होता है? साइडवेज एक्शन अगर ट्वेंटी के बिलो है मोमेंटम इंडिकेटर, तो हमारा अगर RSI बिलो 50 है तो बहुत तेजी से नीचे गिरता है, अबव 50 है या साइडवेज एक्शन बना के रखता है, और वही हो रहा है। अभी अबव 50 है, 52 के आसपास अभी भी RSI स्ट्रगल कर रहा है और साइडवेज एक्शन बना के रखा हुआ है पिछले पाँच दिनों में। और ये पाँच दिन बहुत ही खतरनाक थे ऑल्ट कॉइन के लिए। इफ यू कंसीडर कि यहाँ पे बहुत छोटे छोटे स्पाइक ऊपर नीचे लगा है, लेकिन ऑल्ट कॉइन बहुत ज़्यादा नीचे चले गए। तो these are the reaction time. In fact पिछले का कंपेयर पिछले वीक के कंपैरिजन में हम ज़्यादा नीचे गिरे हुए हैं बीटीसी पेयर में, मेजॉरिटी की बात कर रहा हूँ, इंडिविजुअल ऑल्ट कॉइन की बात नहीं कर रहा हूँ। डू रिमेंबर. यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग फैक्ट जो हमें वीकली चार्ट पे देखना है, क्योंकि जनवरी में मैं एक्सपेक्ट कर रहा था ऑल्ट सीजन, एंड आप देखोगे जनवरी के आसपास हम यहाँ पे टेन EMA को क्रॉस कर रहे थे एंड वापस से नीचे की तरफ हम बढ़ने की कोशिश कर रहे थे। यहाँ पे इस जगह के आसपास थे रिजेक्शन, एक रिजेक्शन हमें और फर्दर नीचे ले जाता, लेकिन अल्टीमेटली ऊपर गया और हमारे स्टॉप लॉस हिट हुआ।
अब यहाँ पे 10 एंड 21, यहाँ पे अगर मैं बात करूँ 10 एंड 21 EMA के ऊपर बने। अभी इस वीक की बात करूँ अभी भी डोजी कैंडल है, लेकिन हम अगर आप मोमेंटम वाइज देखोगे, देखो 21 EMA और 10 EMA के ऊपर है, we are not looking good right. But बाकी की चीजें देखना हम कहाँ पे है, RSI बाउंड्री लेवल से रिजेक्शन ले रहा है, रिजेक्शन ले रहा है, रिजेक्ट हुआ नहीं है, कंफर्म नहीं हुआ, अभी जस्ट हम 47 के आसपास है, 45 के बिलो हम चले जाएंगे तो हम कह सकते हैं yes we are rejected finally on the weekly chart. But बाकी के इंडिकेटर्स भी देखना बहुत जरूरी है। देखो क्या हो रहा है, 90 के अबव हम बने हुए हैं इस लेवल पे और यहाँ पे साइडवेज एक्शन रुला सकता है, 80 के above sideways action upper side में मूव करा सकता है। RSI अगर 50 के अबव चला गया तो और बुरी तरीके से रूल आ सकता है। So these are the reason मैं अभी ऑल्ट कॉइन में आप लोगों को न्यू पोजीशन के लिए नहीं कंसीडर करने बोल रहा हूं जब तक हमें क्लियर कट मूव ना दिखे। लेकिन यहाँ पे संकेत क्या मिल रहा है वो मैं आपको बता देता हूँ। इसमें एक खुशखबरी जरूर है जिसका आप लोगों को इंतजार है काफी दिनों से। जनवरी के आसपास मैंने आपको कहा था कि इस लेवल के आसपास जब जा रहा था कि अब यहाँ पे मिनी ऑल्ट सीजन दिख सकता है और थोड़ा बहुत हमें दिखा भी 10-15 दिन का मोमेंटम। तो याद रखना यहाँ पे हमने मोमेंटम वापस से लूज कर दिया सिर्फ 10-15 दिन के अंदर, और यहाँ पे हमने मोमेंटम पिछले 31 जनवरी से हम ऊपर बने हुए हैं। मैं कहूँगा अगले 10-15 दिन जो है और ज़्यादा हमें इंतजार करा सकता है वर्स्ट केस में, डू रिमेंबर. लेकिन एक बार जब ये जर्नी यहाँ पे 80 के बिलो स्टार्ट हो गया, जिसके प्रोबेबिलिटी वाइज मेरे से पूछोगे तो यस ज़्यादा है, एंड जिस हिसाब से पैटर्न यहाँ पे बना था 20 दिसंबर से लगभग इसको रिकवर रेड लाइन को लगे सत्रह जनवरी में, तो यहाँ पे लगभग एक महीना, यहाँ पे हमने 31 जनवरी से स्टार्ट किया था मोमेंटम, तो मैं मान के चलूँ 31 फरवरी तो पॉसिबल नहीं है, लेकिन 3-4 मार्च या 5 मार्च के आसपास आपको 80 के बिलो जाता हुआ दिखेगा। दैट इज द लेवल जहां पे हमें रिएक्शन दिखाना है। तो मैं कहूंगा सेफ्टी देखते हो तब तक आपको दिख भी जाएगा बाकी इंडिकेटर्स, और bitcoin कैसे बिहेव करता है उसके ऊपर भी हमें डिपेंड करेगा। बट हमें जो पहला वीक ऑफ मार्च है उसके क्लोजर के साथ साथ हमें पता चल जाएगा कि क्या वाकई ऑयल सीजन मार्च एंड में या फिर अप्रैल में हिट हो सकता है या नहीं हो सकता है। एंड डेफिनेटली चांसेस वाइज मैं बात करूं, सिर्फ वेटिंग है कि यहाँ से जिस हिसाब से रिजेक्शन है ये कंफर्म हो जाए 50 के बिलो। हो सकता है एक स्पाइक आ सकता है टेम्परली, ये वीकली चार्ट है, डेली चार्ट पे कुछ भी हो सकता है, बट ओवरऑल मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ यहाँ से फॉल बैक। एंड uh, एक चीज़ और ध्यान देने वाली बात है, ये हमारा ट्रेंड लाइन था जो RSI हम uh, लगभग मई के बाद से मेंटेन कर रहे थे, वहाँ से हम 50 का लेवल वापस गया, फिर से रिजेक्ट हुए। इसके बाद हमने ये ट्रेंड लाइन को ब्रेक कर दिया और अब हम हम जब ऊपर गए यहाँ से तो हम ऊपर हायर हाई नहीं बनाया, अभी हायर हाई कहने के लिए इस प्राइस पे ज़रूर बनाया है, लेकिन आ, ये वाला जो लेवल है अगर आप देखोगे इस चीज़ को एक चीज़ मेंटेन करोगे कि हायर लो मेंटेन कर रहा है तो अभी भी मेंटेन कर रहा है, दैट्स ट्रू, बट इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक किया हुआ है और ये ट्रेंड लाइन जो है उसके नीचे फिलहाल इस वीक हम चल रहे हैं।
अगर हम इस वीक इसके नीचे क्लोजर ले लेते हैं और अगला वीक हम ऊपर जाते भी हैं और 50 के आसपास से नीचे से रिजेक्शन ले लेते हैं, we are getting the final confirmation and that means कि अब हम यहाँ से यहाँ पे आपको फर्दर फॉल बैक देखने को मिलेगा। एंड ये फॉल बैक जो रिसेंट लो आया था लगभग 35 के आसपास, वो लेके जाएगा 30 के आसपास RSI पे, वीकली चार्ट पे। और वीकली चार्ट पे जब ऐसा कुछ होता है तो हमें कम से कम पाँच छः हफ्ते का टाइम मिलता है, डू रिमेंबर दैट. तो अभी फिलहाल दो हफ्ते क्रिटिकल मान के चलना ऑल्ट कॉइन के लिए, ये वीक और अगला वीक। वहाँ पे हमें कंफर्मेशन मिल जाएगा या फिर ये भी मिल जाएगा कि या तो हम ऊपर जा रहे हैं या फिर हम नीचे जा रहे हैं। तो ये एक इंटरेस्टिंग फैक्ट है। और मुझे प्रायोरिटी वाइज देखा जाए तो मुझे लग रहा है dominance chart हम नीचे जा रहे हैं, इसमें कोई डाउट नहीं। लेकिन bitcoin अगर फोर्टी थाउजेंड के बिलो रहता है ना, तब तक भी ऑल्ट कॉइन आपको ज़्यादा परफॉर्म करते हुए नहीं दिखेंगे। तो इस चीज़ का ख्याल रखना आपको और इस चीज़ के हिसाब से आपको अपना रिस्क और रिवार्ड मेंटेन करते हुए चलना। जब भी ज़रूरत होगा टाइम आने पे मैं ऑल्ट कॉइन सीरीज जो लेके आया था जनवरी में, उसमें तीन या चार ही वीडियो अपलोड हुए थे, मुश्किल से सात या आठ कॉइन ही मैंने बताया था, उसमें और फर्दर पाँच या छः ऑल्ट कॉइन मैं ऐड करूंगा, बट वो तब मैं बताऊंगा जब ऐसा कुछ मोमेंटम मुझे कंफर्म होता दिख जाए। वनडे के चार्ट पे एक चीज़ ज़रूर इंटरेस्टिंग फैक्ट है, हम बिलो काफ़ी ज़्यादा बने हुए हैं और जब भी इस रेंज में रहें ज़रूर हम टाइम स्पेंड कर सकते हैं, बट अभी फ़िलहाल मैं ज़रूर अगले दो तीन दिन नीचे जाता हुआ देख रहा हूँ प्राइस एक्शन, बट उसके बाद फिर से हमें बाउंस बैक मिलेगा। इसीलिए मैं कह रहा हूँ एक वीक मार्च का भी आपको बेनिफिट और डॉट देना पड़ेगा एंड उसके बाद आपको ये 42 के बिलो जाता हुआ दिख सकता है। These are the high probability. और अगर ऐसा कुछ होगा तो ethereum बीटीसी चार्ट पे आपको ब्रेकआउट करता हुआ जो दिख रहा है ये वाकई ब्रेकआउट कर जाएगा ऊपर की तरफ। तो क्या ethereum में अगर आप क्लियरली बाहर हो तो क्या एंट्री ले लेना चाहिए? तो मैं कहूँगा रिस्क रिवार्ड के ऊपर मेंटेन करता है आपका। और अगर आप सेफ साइड खेलना चाहते हो तो कम से कम कम से कम ट्वेंटी वन ई के ऊपर जब बैक टू बैक पाँच दिन टिक जाए प्राइस एक्शन, तब आप प्लान आउट कर सकते हो कम से कम। ऑल दो याद रखना ये सारे लेवल zero point zero seven three के आसपास का लेवल बहुत ज़्यादा रेजिस्टेंस वाला है जो रिसेंटली हमने रीच भी किया था। ethereum के यूएसडी चार्ट की बात कर लेता हूँ। अभी जो रिसेंटली फॉल बैक आया था उसके कंपैरिजन में हम अभी भी हायर लो मेंटेन कर रहे हैं, दैट इज गुड. इसकी बात मैंने आपको कही थी 2500 के आसपास जा सकता है, वो चला गया प्राइस। कल 2501 डॉलर के आसपास से प्राइस बाउंस बैक करता हुआ दिखा और यहाँ पे अगर देखोगे काफ़ी नीचे है, 20 के बिलो है, साइडवेज एक्शन भी हमें नीचे की तरफ पुश कर सकता है प्राइस। लेकिन RSI क्या कर रहा है, RSI बिलो 50 है, बिलो 40 के आसपास होवर कर रहा है एंड uh, हम इसी ट्रेंड जोन के अंदर है। I am expecting कि हम वापस से 50 के आसपास जाने वाले हैं या 45 के आसपास ट्रिगर करने वाला है और इट मीन्स कि हम हो सकता है हम प्राइस एक्शन 2800 डॉलर के आसपास जाएंगे।
आ, अगले आने वाले 24 टू 48 आवर्स में। These are the high probability. जो bitcoin के चार्ट पे होगा वैसा ही ethereum के यूएसडी चार्ट पे अगर होता है तो 2800 डॉलर हम आसानी से रीच करते हुए देखेंगे। बट वहाँ से हमें क्लियर कट रिजेक्शन मिलता है या फिर हमें एज ए सपोर्ट देखने को मिलता है, वो इंटरेस्टिंग होगा। लेकिन RSI का ये जो डाउन ट्रेंड है मुझे ऐसा लगता है एक बार और पुश करेगा। वो प्राइस को कितना पुश करेगा वो डिपेंड करता है हम अप ट्रेंड में कितना हाई लेवल तक हायरार्की में जाते हैं, क्या हम 33 लेवल को टच करके आते हैं तब रिट्रेस देखते हैं या फिर हम 2800 से रिट्रेस देखते हैं। अगर 2800 से रिट्रेस देखते हैं तो वापस से हम जा सकते हैं 2200 या 2300 डॉलर टेस्ट करने के लिए। और अगर हम 3300 क्रॉस कर लेते हैं फिर हम अगर रिट्रेस होते हैं तो टुवर्ड्स 3000 के आसपास या 2800 के आसपास तक रिट्रेसमेंट दिख सकता है। So these are the possibilities on the Ethereum for the next 3-4 days और इनफैक्ट मैं कहूँगा पूरे वीक का। So these are the updates from my side guys. Altcoin के लिए मैंने आपको बता दिया मेरा ऑब्जर्वेशन क्या कहता है। मैंने आपको I am sure कि इसमें ऑल्ट कॉइन में जब हम मैं कवर करता हूँ चीज़ें तो उससे आपको आइडिया मिल जाता है कि आपको क्या करना चाहिए। अब मैं आप लोगों की क्वेरीज लेने के लिए रेडी हूँ, तो आप लोग जल्दी से अपना क्वेरीज पूछ सकते हो क्योंकि वीडियो थोड़ा सा लंबा हुआ है, तो no need to worry, I will take at least 5 queries. Sanjay ji, uh, जब भी आप खुशखबरी कहते हो मार्केट रुला देता है, तो दिनेश जी अगर ऐसा है तो आप इसको अपोजिट लेके चलो सिग्नल और आप खुश हो जाओ, आप सेल करके निकल जाओ, let's see कि क्या होता है। और खुशखबरी आप अगर जब मैं बात करता हूँ तो मैं बात करता हूँ वीकली चार्ट पे, जब मैं बात करता हूँ वन डे चार्ट पे, तो उस हिसाब से आपको रिएक्शन देखना। और जब मैं खुशखबरी बोल रहा हूँ यहाँ से 2 हफ्ते बाद बोल रहा हूँ, अभी नहीं बोल रहा हूँ, ठीक है। तो मैं हमेशा ही आपको एडवांस में चीज़ें बताता हूँ, आप अगर उसको इमीडिएटली रिएक्ट करोगे तो you should get you know negative as well. Sanjay भाई आपने ज़्यादा लोगों को तो नहीं अपने कम्युनिटी मेंबर्स को स्टक करवा के रख दिया है इस मार्केट में, प्रॉफिट बुक ही नहीं करा पा रहा हूँ, बेच, बेच, बेचारे प्रॉफिट होते हुए भी। तो क्यों नहीं करते हो आप प्रॉफिट बुक? आपको जब 62,000 पे मार्केट था तो मैं आपको कह रहा था 54,000 पे जाएगा, क्यों नहीं बुक किया प्रॉफिट? आप अपना रिस्क रिवार्ड क्यों नहीं मेंटेन करते हो? मैं यहाँ पे बुल रन के एंड तक की जर्नी पे निकला हूँ, आपके हिसाब से बुल रन एंड हो गया, मेरे हिसाब से नहीं हुआ। आपको बिलीव नहीं हो रहा है ठीक उसी वजह से, क्योंकि जैसा आपका मई में नहीं बिलीव था, तो आपको अगर बिलीव नहीं है तो निकल जाओ, क्योंकि आपके हिसाब से तो bitcoin का प्राइस अभी भी 20,000 जा सकता है, राइट? तो अब निकल जाओ। कम्युनिटी मैं लेके चल रहा हूँ और मेरे को पता है कि मैं कम्युनिटी में कहाँ तक लेके जाऊंगा। और याद रखना, हर वीडियो में कहता हूँ कि अपना रिस्क रिवार्ड पहचानो। I am always talking about your own risk reward. अगर आप अपना रिस्क रिवार्ड नहीं मेंटेन करते हो तो यार मेरा तो एक्स्ट्रा मनी पे मैं खेल रहा हूँ, लोग सैलरी के लिए खेल रहे हैं, तो सैलरी वाले यार सैलरी नहीं निकालोगे तो आपकी, आपकी तो लगेगी वाट। मैं यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे अपना डेली, डेली का वेजेस नहीं निकाल रहा हूँ। सो आप किस कैटेगरी में फॉल बैक करते हो उस हिसाब से रखो अपना reaction time. And do remember, मैं यहाँ पे बुल रन की जर्नी तक लेके चल रहा हूँ और बुल रन की जर्नी मेरे हिसाब से एंड नहीं हुआ। आपको लगता है एंड हो गया तो you should get out from the market still, right. And दूसरी बात, 62,000 पे वार्निंग किया था, 54,000 पे वार्निंग दिया था, 50,000 पे वार्निंग दिया था कि अगले एक महीने में bitcoin नीचे जाने वाला है।
Why not? वो आपका रिस्क रिवार्ड था। डू रिमेंबर, आसान होता है दूसरे को ब्लेम करना। एनीवे anyway, और जहां तक बात है कम्युनिटी की, मैं कम्युनिटी को लेके चल रहा हूँ, कभी छोड़ा नहीं हूँ, डेली हूँ। तीन सौ पैंसठ दिन में अब अनदर दो मंथ ऐड कर दो, इतने दिन से continuously back to back without any break आपको सपोर्ट दे रहा हूँ। नॉट इसमें मेरा कोई बेनिफिट है या नहीं वो आप डिसाइड कर लो, मुझे अपना मुझे पता है। But do remember, do remember, do remember, जहां मैं मेरे वर्ड्स हैं वहीं पे मेरे पैसे हैं। वक्त आने पे मैं आपको दिखा भी दूंगा, लेकिन I will I will I will wait for the bull run end. So so question ले लेते हैं। सर uh, मान लो बियर मार्केट आता है तो FTT को कौन से कौन से जोन में एक्यूमुलेट करके रखना? प्रकाश सिंधु जी, FTT का ना प्रॉपर मैंने पूरा आधे घंटे का वीडियो बना रखा, जाके उसे एक बार चेक कर लो, उसमें अलग अलग जोन बता रखा मैंने। और मेरे हिसाब से जिस जोन में मैंने बाइंग बोला था ना, उस जोन से ऊपर ही आज की डेट में हम। और मैंने आपको बोला स्टॉप लॉस लगाने के लिए, तो आप अगर वन डे के चार्ट पे स्टॉप लॉस लगाते हो, वन आवर के चार्ट पे स्टॉप लॉस लगाते हो, फाइव मिनट्स के चार्ट पे स्टॉप लॉस लगाते हो, उस हिसाब से आपका स्टॉप लॉस हिट होगा। आपको अपना रिस्क रिवार्ड मेंटेन करते हुए देखना। फॉर मी कुछ ऑल्ट कॉइन बहुत ही आउट परफॉर्म करेंगे, इवन आज की डेट में भी बियर रन स्टार्ट हो जाए तो। और जब मैं बोलूंगा बियर रन स्टार्ट हो गया तो वहां पे मान के चलना एक डेढ़ साल तक तो price range back to back नीचे जाएगा, छः महीने में वापस न्यू ऑल टाइम हाई नहीं बनेगा, ठीक है। तो मेरे हिसाब से बियर रन जब आएगा तब मैं बियर रन की बात करूंगा sir. One inch recovery possibility one to one point one liquidation price. आप आप अगर फ्यूचर में खेल रहे हो सर तो आपको क्यों खेल रहे हो फ्यूचर में ऑल्ट कॉइन में आप, स्पेशली one point one liquidation price है। मैंने कभी आपको कहा है कि फ्यूचर में आपको बिना सोचे समझे लेना है ट्रेड, बताओ, और इतना लंबा ट्रेड लेना है, स्पेशली जब मैं बार बार बोल रहा हूँ कि bitcoin is in critical level, जब तक फोर्टी टू थाउजेंड के ऊपर नहीं जाता तब तक ऑल्ट कॉइन का मेगा सीजन स्टार्ट नहीं हो सकता। फोर्टी टू थाउजेंड के ऊपर जब तक स्टे नहीं करता तब तक ऑल्ट कॉइन का मेगा सीजन स्टार्ट नहीं हो सकता। तो अब वन वन पॉइंट वन पॉसिबल, अगर बिटकॉइन तीन तीस हज़ार डॉलर जाएगा तो आराम से पॉसिबल है। तीस हज़ार क्या, अगर बिटकॉइन अभी यहाँ से थर्टी थ्री थाउजेंड हिट करेगा तो ये वन पॉइंट वन डॉलर आपको इमीडिएटली हिट होता हुआ दिख सकता है। Why not? और अभी क्या ये अप ट्रेंड में है? वन इंच के यूएसडी चार्ट पे मैंने आपको कभी कभी कहा ही नहीं होगा पिछले एक डेढ़ या दो महीने में कि वन इंच में आप एंट्री लो। आप मुझे एक वीडियो निकाल के दे दो जिसमें मैंने आपको कहा हो कि वन इंच में ले लो एंट्री, यहाँ से सेफ दिख रहा है। तो ये आपका कॉल है। फिलहाल अगर मैं बात करूं, मुझे मुझे जरूर ये रिकवरी लेता हुआ दिख रहा है, एटलीस्ट ये टुवर्ड्स 2.3 तक जाता हुआ, इनफैक्ट मैं कहूँगा 2.1 डॉलर तक जाता हुआ दिखेगा मुझे अगले चार हफ्तों में। लेकिन अगले चार हफ्तों में क्या बिटकॉइन क्या बिटकॉइन तीस हज़ार डॉलर टच कर सकता है? अगर उसका प्रोबेबिलिटी आपको लगता है यस, तो यस, ये थ्री पॉइंट वन पॉइंट जो वन डॉलर का है वो हिट कर सकता है। लेकिन फिलहाल फॉर मी नहीं। लेकिन मैं एज ए आप, क्योंकि आपको आपका लिक्विडेशन हो रहा है, यानी कि फ्यूचर में आप पूरा का पूरा फंड लगा के बैठे हो, पूरा जीरो हो जाएगा, तो वो आपका रिस्क और रिवार्ड है। आप वो खतरा लेना चाहते हो तो आप मान के चलो कि ऐसा नहीं होगा, क्योंकि मैं नहीं मान रहा हूँ कि bitcoin जो रिसेंटली डाउनफॉल देखा था हमने थर्टी थ्री थाउजेंड का, वो हमारा ब्रेक होगा। लेकिन ये कोई पत्थर की लकीर तो है नहीं, मैं एक स्ट्रक्चर को लेके चल रहा हूँ, उस स्ट्रक्चर वाइज नहीं ब्रेक होना चाहिए। लेकिन आप वही स्ट्रक्चर जो मैंने संडे को कवर अप किया, अगर वैसा कुछ अगर हुआ तो स्टिल अभी पॉसिबल है कि तीस हज़ार के बिलो भी प्राइस जा सकता है, भले ही एक घंटे के लिए जाए। तो अगर वैसा कुछ हुआ तो डेफिनेटली हमें देखने को मिल सकता है, स्पेशली जो हमारा मार्केट का सिचुएशन है। तो one point one dollar is achievable in any any kind of panic situation, but the way the way where we are right now, I don't see immediately कि ऐसा कुछ होने वाला। बट यस, याद रखना 1.2 डॉलर के आसपास uh, के आसपास बहुत ही क्लस्टर ऑफ सपोर्ट है, बट 1.1 एक वीक लेके जा सकता है अगर bitcoin तीस हज़ार डॉलर के आसपास जाएगा तो। फॉर मी इस वीक ऐसा कुछ नहीं होने वाला, हम ऊपर जाने वाले हैं। So that's that's my expectation, जैसा मैं bitcoin के लिए बता रहा हूँ। तो यार फ्यूचर के चार्ट पे चीज़ों को ना आ, मेरे स्टेटमेंट के बेसिस पर अगर आप ले रहे हो तो अपना रिस्क रिवार्ड खुद ही मेंटेन करो, क्योंकि मैं कभी आपको ट्रेड करने की सलाह डायरेक्टली नहीं देता हूँ, और देता भी हूँ तो मैं बोलता हूँ स्ट्रैटेजी वीडियो का जो स्ट्रैटेजी शेयर किया है उस पर लगा के देखो, अगर दिखता है तो अपना रिस्क रिवार्ड मेंटेन करके चलो। अगर आपने ऐसा कुछ किया है तो बहुत अच्छी बात है। और वन इंच जैसे ऑल्ट कॉइन में मैं पिछले शायद दो महीने में कभी भी आपको रिकमेंड नहीं किया होगा, ठीक है। आप रिस्क लेने के लिए अगर आप सोचते हो कि ये बॉटम हो सकता है तो that is your you know psychology and that is your fundamental analysis, आप क्या सोच के कह रहे हो। लेकिन चेज करने से बेटर है कंफर्मेशन का इंतजार करो, ठीक है। So are you doing crypto full time और you have a job और अदर बिजनेस? आप अगर सौरभ जी मुझे जानते हो तो मैं आपको पहले दिन से बोल रहा हूँ, I am doing full, not a full time, मैं बस चैनल को कर रहा हूँ, I am not doing full time. मैं खुद एक IT sector में जॉब में काम करता हूँ। अगर आप चैनल को, I am sure आप नए हो इसीलिए आप ये क्वेश्चन पूछ रहे हो। So I am not doing full time because मुझे ज़रूरत नहीं है फुल टाइम करने के लिए अभी। हाँ, मैं कम्युनिटी के चक्कर में ज़रूर फुल टाइम करने की प्लान कर रहा हूँ आने वाले ईयर्स में, आने वाले मंथ्स में, but that not in short term because I have my own responsibilities that I need to take care. I am I am taking a bread and bread and butter from the crypto, not thinking it as कि ये मेरे को सैलरी देगी। बट यस, क्या वो पॉसिबल है? लोग करते हैं, बिल्कुल करते हैं और पॉसिबल है, लेकिन उसके लिए आपको सीखना पड़ेगा और सीखने के लिए आपको मेहनत करना होगा। मेहनत करने के लिए आप कहीं से भी सीख सकते हो। मेरे से सीखना चाहते हो academy dot crypto insider T A dot com पर जाकर विजिट कर लो। आ, आ, यहाँ पे सौरभ जी ने का क्वेश्चन हो गया, ट्वेंटी परसेंट स्टॉप लॉस है मेरा।
अब मैं ऐसे नहीं कमेंट कर सकता सर, ट्वेंटी परसेंट स्टॉप लॉस है, बट आपने कहाँ पे एंट्री लिया I don't know, but one point one is something. अगर bitcoin आपको थर्टी थर्टी फोर थाउजेंड ब्रेक करता हुआ दिखता है, थर्टी सिक्स थाउजेंड, इनफैक्ट मैं कहूँगा थर्टी फाइव थाउजेंड ब्रेक करता हुआ दिखता है, तो one point one dollar possible है। uh, यहाँ पे एक क्वेश्चन आ रहा है ब्राइस का बिट ग्रेड का रिव्यू कर देना प्लीज़। तो ब्राइस का I am not sure कि यहाँ पे कोई चार्ट है। सो, अगर ऑल्ट कॉइन की बात है तो यार देखो नया प्रोजेक्ट्स में बहुत रेयरली ही अभी आप लोगों को बोल रहा हूँ कंसीडर करने के लिए, और कुछ ऐसे प्रोजेक्ट हैं जो मैंने आपको किए कहे हुए हैं और वो काफ़ी ज़्यादा जो है नीचे हैं, आ, तो आप उन सबको ज़रूर प्लान आउट कर सकते हो। वन थ्री थ्री इस इसका फंडामेंटल एनालिसिस पे मैं क्या कहूँ आपको, यार ये कुछ देखो इसके बारे में मैं मतलब ऐसे ऑल्ट कॉइन में मैं कभी आपको डील करने के लिए बोलूँगा ही नहीं, नहीं बोलूँगा, मैं नहीं बोलूँगा, क्योंकि मैं हमेशा ट्रेडिंग करवाता हूँ bitcoin बढ़ाने के लिए। आप लोग अगर मुझे जानते हो, जिसकी वैल्यू जीरो सतोशी हो आज की डेट में, उसको मैं क्या ही बोलूँ। पहली बात इसका एनालिसिस ऐसा है कि थ्री मेरे को काउंट करने पड़ेंगे जीरो। आपकी एक्सपेक्टेशन क्या है, कितना आपको रिटर्न देना चाहिए, तो ये तुक्का प्रोजेक्ट आपके लिए हो सकता है, ठीक है, ठीक है। और मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ये ऊपर नहीं जाएगा, bitcoin ऊपर जाएगा, डॉलर में ये ऊपर जाएगा। bitcoin अगर साठ हज़ार डॉलर जाएगा तो ये यहाँ से डबल क्या तीन गुना होगा। लेकिन मेरे से आप पूछोगे कि इस प्रोजेक्ट में आपको इन्वेस्ट करना चाहिए, मैं कहूँगा नहीं। This is on the basis of total circulation supply. Direct मैंने आपको बोला, मैंने और कुछ भी प्रोजेक्ट के बारे में अभी पढ़ा नहीं है, मुझे आइडिया भी नहीं है। तो this are this is my you know Masood ji, मुझे मेरा रिव्यू यही होगा कि आप अगर बस uh, कुछ दिनों के लिए डॉलर में आप खेलना चाह रहे हो तो ठीक है, that is fair, but I don't recommend you कि आप इसमें इन्वेस्ट करो बड़ा अमाउंट, सौ डॉलर दो सौ डॉलर इट्स ओके, लेकिन आप अगर दो हज़ार डॉलर दो लाख डॉलर ऐसा कुछ प्लान कर रहे हो तो यार डोंट do it. And याद रखना ऐसे कॉइन का bitcoin के साथ ही प्राइस सर्ज होता है, bitcoin के साथ ही प्राइस डाउन होता है। ठीक वैसे ही जैसे आपको दिखते होंगे छोटे जिनका हाई मार्केट कैप भले पहुंच गया हो, लेकिन उनका जो हाई सर्कुलेटिंग सप्लाई है उसकी वजह से उनका बीटीसी पेयर में कभी भी आपको वैसे बढ़ता हुआ नहीं दिखेगा। अब मिली मी, आप अगर सतोशी को भी डिवाइड कर दो, वन सतोशी को भी डिवाइड कर दो, that is different game, that is not possible on Binance, तो I am not going to play out on those things. आपके कॉल नहीं था, मैं खुद अपने बता आपके बताए इंडिकेटर देख के कॉल ले रहा हूँ। मैंने ट्वेंटी परसेंट ट्वेंटी डॉलर को दो सौ चालीस डॉलर किया है मार्केट में, पर रसिया न्यूज़ ने हिला दिया मार्केट में, मेरा ट्वेंटी परसेंट पर होता है, मेरा stop loss twenty, that is fair, that is fair. Stop loss अगर हिट हो रहा है तो ये होगा। देखो पैनिक मोमेंटम आएंगे तो इन्वेस्टमेंट भी आपको कंसीडर करना चाहिए उस हिसाब से। इन्वेस्टमेंट में फिर स्टॉप लॉस का फंडा नहीं होता, बट ट्रेडिंग में यस स्टॉप लॉस होना चाहिए। अगर ट्वेंटी परसेंट का आपका स्टॉप लॉस है तो आप डेफिनेटली वन डे के चार्ट पे प्लान आउट कर रहे होंगे, एंड वन डे के चार्ट पे जब बढ़ता है चीज़ें तो वो जाता भी बहुत दूर तक है, ठीक है। वहाँ पे अगर ट्वेंटी परसेंट का स्टॉप लॉस है दैट मीन्स आपको सौ दो सौ परसेंट का प्रॉफिट हो सकता है। तो स्विंग में ऐसा कुछ होता है। आई uh, थिंक मैंने सारे मतलब ऑलरेडी स्ट्रेच है आज का वीडियो एंड फाइव मिनट्स फाइव से ज़्यादा क्वेश्चंस ले लिए हैं। कब तक bitcoin रिकवर होगा? मेरे ख्याल से bitcoin रिकवर ऑलरेडी स्टार्टेड है। मेरे हिसाब से bitcoin का जो बॉटम था वो निकल चुका है, मैं आप लोग को पहले भी बोल चुका हूँ। लेकिन जो ये करंट मार्केट सिचुएशन है और इसमें अगर एक लेवल ब्रेक करता है, उसमें से फोर्टी थाउजेंड पहले हमने ब्रेक किया, फिर थर्टी एट थाउजेंड ब्रेक किया, थर्टी सिक्स थाउजेंड हमने देख लिया। अगर ये लेवल ब्रेक होता है then there is a high probability कि हम फर्दर एक लोअर लो क्रिएट करें, that will be around near thirty thousand, but I am not still convinced fully, but yes जो भी हिस्ट्री में मैंने आपको संडे के एनालिसिस में बताया वैसा कुछ हो सकता है। मार्केट कब रिकवर करेगा? Market already is in the recovering mode for me, because जब सिक्सटी टू थाउजेंड से गिरना शुरू हुआ था तो मैं आपको कहा था कि यार अभी तो मार्केट मुझे उठता हुआ नहीं दिख रहा है, लेकिन जब रिसेंटली थर्टी थ्री थाउजेंड हिट हुआ था तो मैंने आपको कहा था कि मार्केट अब मुझे उठता हुआ दिख रहा है। उठा भी मार्केट, अभी फर्दर थर्टी एट थाउजेंड के आसपास हम ट्रेड कर रहे हैं, तो market is in up trend for me. आपके लिए क्या है वो आप डिसाइड करो। For me we are recovering and Sunday का एनालिसिस देख लो अगर आपने मिस किया तो। यूक्रेन यूक्रेन और रसिया का साइड इफेक्ट कब ख़त्म होगा सर? uh, तो देखो दिनेश जी, uh, इसका कोई स्टिक मतलब एक एक्यूरेट आंसर कुछ नहीं हो सकता। मेरे हिसाब से वर्ल्ड वार नहीं होने वाला। मेरे हिसाब से मैं जो मैं मैं मार्केट को देखता हूँ, जो मैं हिस्ट्री पढ़ा हुआ हूँ, जो मैं टाइम थ्योरी में बिलीव करता हूँ, for me at least world war नहीं होने वाला। यूक्रेन और रसिया के बीच में ये टेंस वाला मोमेंटम अभी से लेकर अगले दस साल तक रहने वाला है। Do remember that. हो सकता है दीज आर द सिनेरियो जो वर्ल्ड वार थ्री को क्रिएट करेगा, but right now I don't see any kind of world war. Okay, इसका इंपैक्ट आपको अगले चार पांच सालों में होता हुआ दिखेगा। सो, आपको लगता है अगले चार पांच सालों तक bitcoin नीचे चलता जाएगा? नहीं है। मार्केट एक लेवल तक पहुंचने के बाद रिकवरी लेता है। मेरे हिसाब से bitcoin ने वो ऑलरेडी रिकवरी जो है रिट्रेसमेंट काफ़ी हद तक ले चुका है। वहाँ से अब हम अप ट्रेंड में जा चुके हैं। अप ट्रेंड में एक फर्दर एक पुल बैक होना था, वो हो गया। गोल्डन रेशियो टेस्ट कर लिया। यहाँ पे साइडवेज सेक्शन में मैंने आपको बताया इसी वीडियो में कि हो सकता है मार्च के सेकंड वीक के बाद हमें ऑल्ट कॉइन में भी बेटर चीज़ें देखने को मिले एंड साथ bitcoin भी उस ड्यूरेशन में फोर्टी टू थाउजेंड के ऊपर हमें मिलेगा, तभी ऑल्ट कॉइन का पॉसिबिलिटीज़ बनेगा। तो ऑल्ट कॉइन का पॉसिबिलिटीज़ अगर बन रहा है दैट मीन्स कि bitcoin फोर्टी फाइव थाउजेंड या उसके ऊपर होगा। मिश्रा जी आपका काम है बताना, हमारा काम है प्रॉफिट बचाना है। आ, कौन कितने पे पा कर कौन प्रॉफिट नहीं बुक कर पाया, don't blame. Anyway anyway that is the personal, but do remember यार, डू रिमेंबर, मैं खुलेआम कभी भी ट्रेडिंग करने के लिए नहीं बोलता मेरे चैनल पे, मैं हमेशा बोल रहा हूँ इन्वेस्टमेंट, और इन्वेस्टमेंट का सही टाइम आने पे मैं आपको बोलूँगा, ठीक है। और मैंने आपको अलग अलग लेवल अलग अलग कॉइन के लिए बताते रहता हूँ। सो उस हिसाब से तो आप लोगों को बहुत सारे ऑल्ट कॉइन में आज की डेट में होना ही नहीं चाहिए था, बट हो ना, सो दैट इज़ समथिंग जो आपके इंडिविजुअल कॉल है। जहाँ तक बात है प्रॉफिट बुकिंग की, डू रिमेंबर bitcoin फिर से जर्नी दिखाएगा, फिर से नया ऑल टाइम हाई करेगा, लेकिन उसके बाद फिर further new all time high बनाने के लिए पहले भी एक फर्दर रिट्रेसमेंट आएगा। वो रिट्रेसमेंट से क्या बियर रन शुरू हो जाता है? नहीं, वो तो छः महीने बाद ही पता चलता है आपको, ये याद रखना। जो आप इतना कॉन्फिडेंटली आज प्ले आउट कर रहे हो कि यार आपने sixty two sixty nine thousand seventy thousand पे प्रॉफिट क्यों नहीं बुक करा, तो आपको अगर उस दिन पता था तो आपने क्यों नहीं किया? मेरा क्वेश्चन ये है। मैंने आपको सिक्सटी टू थाउजेंड के आसपास जरूर कहा था कि मार्केट अब मुझे डाउन ट्रेंड में दिख रहा है, अगले कम से कम फिफ्टी फोर थाउजेंड के लेवल पे। फिफ्टी फोर थाउजेंड का लेवल ब्रेक हुआ था तो मैंने आपको बताया अब अगला एक महीना बर्बाद होने करने वाला है bitcoin, और शायद इस रेंज में हम फोर्टी थाउजेंड के लेवल तक जा सकते हैं, फोर्टी फाइव थाउजेंड फोर्टी। तो देखो जब ये बातें होती है ना तो उस टाइम में ऐसे ही बताया जा सकता है, आप, आपको डिसाइड करना है कि आपको रिस्क लेना है नहीं लेना। उस टाइम में आपको प्रॉफिट चाहिए होता है इसलिए आप नहीं लेते हो बेचने का risk. So that is your call, that is not mine call, right? And जब जिस दिन मुझे लगेगा वाकई बियर रन स्टार्ट हो गया, then I will definitely let you know. For me it's not a bear run. So guys anyway आगे भी ख्याल रखो, संडे का वीडियो जरूर देखना। तो मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद।